प्यारे मित्रों नमस्ते देखिए इंजीनियरिंग रिष्टिक्शन्स एंड इंडिकेटर से रिलेटेड 11 कोश्चन बोर्ड पर नोट है इसी के बारे में हम लोग इस्टडी करेंगे देखिए फर्ष्ट कोश्चन है क्या इन केस आप सार्ड डिूरेशन वर्क देखिए ये सार्ड डिूरेशन वर्क से रिलेटेड कोश्चन है इसके पहले वाले वीडियो में भी हमने आपको सार्ड डिूरेशन वर्क के बारे में बताया है देखिए, where train is not required to stop, before work site, मतलब इस case में, भाई देखिए, work site के पहले train को stop नहीं कराना है, इसके पहले वाले वीडियों में बताया था, कि जो है, train को work site के पहले जो है, stop कराना है, इसके बाद, जो है, reduce speed से pass होने देना है, बट इसमें ऐसा नहीं है, इसमें जो है, train को without stop किये, reduce speed से pass होने देना है, कहां, work site पर, देखिए, it required to, the train pass over work site at restricted speed, कही मैंने आपको बताया, in block protection, in block protection, then, post a flagman, then, post a flagman, exhibiting caution hand signal, at a distance of 30 meter from the place of obstruction, देखिए, ये पूछा गया है, कि क्या, ये जो statement है, true है, या false है, तो देखिए, statement true है, इसका मतलब ये है, कि, इस case में, जो अभी मैंने उपर आपको dictate किया, तो इस case में, जो है, ठीक है, speed restriction पर, जो है, क्या करना है, train को pass होने देना है, work site पर, बट, देखिए, 30 meter के distance पर, place up work से 30 meter के distance पर, एक flagman रहेगा, कासन flagman, तो क्या ये statement, statement, जो है, true है या false, तो देखिए, true है, देखिए, देखिए, यहाँ figure भी बनाया गया है, तो आप देख लीजे, first question यही है, ये work site है, तो यहाँ से, 30 meter पर, देखिए, एक flagman, जो की, देखिए, flag लिए हुए है, 30 meter, दूर, तो इसलिए, ये statement, true है, देखिए, second number का question भी same है, देखिए, इसके रामा, बोला जारा है, also post a intermediate flagman, with constant hand signal, at a distance of 600 meter, and he will also place a binary flag across the track, क्या ये statement true है, या false है, ये भी statement true है, देखिए, यहाँ से, जो work site है, वहाँ से, 600 meter पर, एक intermediate flagman, देखिए, ये है intermediate flagman, उसकी activity है, कि वहाँ जो है, देखिए, binary flag, across the track, क्या करेगा, प्रोवाइड कर देगा, अब उसके बाद, वो भी flag दिखाएगा, वो भी, उसके भी हाथ में, flag awesome, hand signal, ठीक है, तो ये भी statement, लेकिन हाँ, work site से कितने distance पर, 600 meter, correct, statement correct है, देखिए, third question, same question है, तो इसमें कहा गया है, also post a flagman, मनलब एक और flagman, post किया जाएगा, ठीक है, एक्स हीबिटी, कासन, hand signal, at a distance of, 1200 meter from, place of obstruction, देखिए, यहाँ पर figure देखिए, यह जो place of obstruction है, यहाँ से 600 पर तो intermediate flagman हो गया, और यहाँ से फिर 600, तो यहाँ से total distance हो गया, 1200 meter, तो 1200 meter पर यह जो last, यह जो है, third, third flagman है, यह क्या है, third flagman है, यह इसको last flagman, और देखिए, train इधर से आएगी, तो यह statement भी क्या है, true है, यही पूछा गया है, 1200 meter पर यह जो है, यह जो है, एक flagman और जो है, post किया जाएगा, तो yes हाँ, correct है, answer true है, देखिए, यह आपको मैंने आप बता भी दिया, फिर एक बार बता दें, कि आप्स्रक्शन साइट से 30 meter पर एक flagman, इसको, मा लीजिए, flagman number one है, फिर जो है, यह आप्स्रक्शन साइट से 30 meter पर, एक intermediate flagman, यह flagman number two, मा इससे कोई फरक नहीं पढ़ने वाला है, यह आप्स्रक्शन साइट से 600 meter पर, बट यह देखिए, यह banner flag भी जो है, यहाँ provide करेंगे यह, सेकंड वाले, देखिए, यह third flagman है, last वाले, और देखिए, यह जो है, यहाँ से आप्स्रक्शन साइट से 1200 meter पर, यह सारी बाते, बीजी के केस में की जा रही है, सारी बाते, बीजी के केस में की जा रही है, तो देखिए, यह last flagman है, जो कि यहाँ से कितने distance पर होता है, 1200 meter पर, देखिए, जो four number का question है, the arrangement shown in figure, देखिए, यह जो figure में arrangement shown किया गया है, will be adapted both side, आप abstraction, देखिए, यह जो abstraction side है, या working side है, इसके both side, तो देखिए, question यही है, कि यह जो figure adapt किया गया है, यह both side किया जाएगा, तो in case आप, इसका answer है, in case आप single line track, single line track के case में दोनों तरफ किया जाएगा, देखिए, इसके पहले वाले वीडियो में भी, जो हमने आपको बताया था, ठीक है, उस case में train को stop, यह जो work site है, उसके पहले train को stop करना है, लेकिन उसमें भी यही case है, कि अगर single line का case है, तो दोनों तरफ किया जाएगा, वह arrangement, ठीक है, देखिए, five number का question है, in case of double line, बाले यह double line का case है, तो the arrangement, sony figure will be adapted, देखिए, जो यह arrangement, so किया गया है, तो भाई, देखिए, उस, भाई, मलीजिये, ध्यान दीजिये, double line के किसी भी line पर आप work कर रहे हैं, up पर या down पर, तो भाई, double line के case में, सिर्फ मलीजिये, up line पर आप कर रहे हैं, तो up line में, जिधा से train आने वाली है, उसी side work किया जाएगा, दूसरे साज नहीं किया जाएगा, क्योंकि double line के case में, आपको मालूम है, train एक तरफ से जाती है, और दूसरे down line से वापस आती है, तो कहने का मतलब, उसमें जो है, तो यहां देखिए, answer में लिखा गया है, in the direction, towards the train is coming, मनलब जिधार से train आ रही हो, मनलब जिधार से train आने की possibility हो, उधर ही क्या किया जाएगा, double line के case में, यह जो, देखिए, यह आपका, जो भी arrangement, सो किया जाएगा, वो किया जाएगा, देखिए, six number का question है, in above case, जा ध्यान दीजिएगा, above case, three detonators will be also placed at the 1200 meter distance, मनलब यह बोला गया है, कि यहां पर जो 1200 meter distance पर third flagman है, last, वहां पर three detonators, देखिए, क्या कहा गया है, in above case, three detonators will be also placed at 1200 meter distance from work site, the spacing of detonators will be, मतलब यहां पर, जो detonators, जो है, देखिए, प्रोवाइड किया जाएगा, वो अब 1200 meter पर, उसका spacing क्या होगा, पुछा गया है, उसका spacing क्या होगा, पही, ऐसे question पुछा जाए सकता है न, हां, कि उसका spacing क्या होगा, तो आप जटके में 10 meter interroll link देंगे, माल लिजे, गलती हो सकती है, तो देखिए, इसका मतलब इस case में कोई detonator use नहीं होगा, तो इस पे से किस बात का भाई? आप देखिए, question को समझिये, अब question को, देखिए, ऐसा कुछ नहीं है, ये question जो भी है, सब बना दिये जाते हैं, बना लिये जाएंगे, तो ठीक है, तो इस case में detonators का use नहीं होता है, तो इस पे सिंग का कोई ही सवाल नहीं होता है, तो इसका answer, no any detonators will be used for above case, देखिए, अब मैं, आपको 7 number का question, in above case, all the distance can be also taken from center of the work site, ये पुछा गया है, देखिए, जो भी distance लिया गया है, ये end of work site से लिया गया है, इंड आप work site से लिया गया है, तो ये पुछा गया है, क्या center of work site से भी लिया जा सकता है, तो इसका answer है no, नहीं, कभी नहीं लेंगे, center of work site से कभी नहीं लेंगे, अब उतका रिजन आप समझ रहे होंगे सेंटर आप वर्क साइट से लेंगे तो आपका जो इडिस्टेंस 1200 मीटर है वो रिडिउस हो जाएगा भाई माल लिजे यह जो वर्क साइट है माल लिजे सब पोज करिए 400 मीटर का हो माल लिजे तो 200 तो सेंटर से जब लेंगे तो 200 मीटर तो यह जो डिस्टेंस बचेगा यह तो क्या होगा आपका अरे 1000 हो जाएगा तो आप मैनुवल का दिसोबे कर रहे हैं तो किसी भी कंडिशन में सेंटर लाइन से नहीं लेंगे हाँ ठीक है माल लिजे आप कोई वर्क कर रहे है टू मीटर के अंदर उस वर्क साइट जो है टू मीटर थ्री मीटर है लेकिन फिर भी देखिए टेकनिकल पॉइंट अब व्यू से जब कोशन पूछा जाएगा तो आप किसी भी कंडिशन से सेंटर लाइन नहीं लिख सकते मैं ठीक है प्रेक्टिकल पॉइंट आप व्यू से जो है माली जे आपका जो वर्किंग साइट है फोर मीटर है और सेंटर से क्या हुआ टू मीटर तो ठीक है टू मीटर एक कम हो जेगा लेकिन नहीं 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 मैनूट नहीं बोलता है आपका कोश्चन जब आएगा तो आप जो है किसी भी कंडीसर में देखिए टू मीटर तो कम हो गया तो इसका मलब 1198 होगा नहीं आप कोश्चन देखिए कोश्चन में नहीं लिख सकते वो बात दूसरी है कि प्रेक्टिकल पॉइंट आप यहां से 1200 मीटर है ठीक है आप 1 मीटर 2 मीटर कम भी लगाएगे तो क्या प्रावलम है कोई बात नहीं है लेकिन देखिए यह जो है टेक्निकल पॉइंट आप यू से किसी भी कंडीसर में सेंटर लाइन आफ जो जो यह वर्क साइट है या अफ्ट्रक्शन है उससे नहीं लिया जा सकता देखिए एट नमबर का कोउस्चन ज़्यान से देखिएगा इन एभाब केस अलग केस यही है इंटर्मीडियेट फ्लाइग मैन रिमूब दा बाइनर फ्लाइग इंटर्मीडियेट फ्लाइग मैन की जिन्दारी है कि वह क्या करेगा बाइनर फ्लाइग को रिमूब कर देखिए इवेट ट्रेंट पासिंग दा रिडिउस स्पीड जबकि ट्रेंग रिडिउस स्पीड से नहीं पास हो रही थी क्या ये statement true है नहीं false है statement false है अरे बहुँजे reduce speed से train नहीं आ रही है तो banner flag नहीं अटाएगा हो और देखिए जो train pass होने के लिए जो signal है वो दिखा रहा है इसमें लिखा गया है नहीं नहीं दिखाएगा हो तो statement false है अच्छा देखिए 9 number का question क्या है ध्यान दीजिए in case आप question number 8 ठीक है देखिए question number 8 का ही बात किया जा रहा है what action to be taken by intermediate flag mind लीजिए ये question पूछा गया है कि भाई देखिए train reduce speed से नहीं आ रही है उसको पता चल गया तो क्या action लेगा हो तो देखिए इसका answer है at once he will running towards भाई तुरान्त train की तरफ भाई रन करेगा क्यों कुछ भाई देखिए बात बता देए speed तो train कुछ दूर पहले रहती है तभी पता लग जाता है ठीक है हम यह नहीं कह रहे हैं 200 मीटर 300 मीटर या 200 मीटर पहले उसको पता लग जाएगा train फुली स्पीड से आ रही है कि रिड्यूसी स्पीड से आ रही है तो अगर फुली स्पीड से train आ रही है तो वह तुरंद क्या होगा क्या एक्षम लेगा धौडेगा देखिए at once he will running towards train to showing red signal और red signal को सोत करते रहेगा दौडता रहेगा इसके बाद देखिए and he will try to stop train before work site किसी भी कंडिशन से वह दौड़ेगा और train को stop कराएगा train को red red flag लेकर के हाथ से दौड़ा हुआ है और उसको दिखाएगा दिखाएगा train driver जो है देखेगा brake मारेगा अकोसिस रहेगा देखिए अभी भी यहां से 600 meter है 600 meter है work site और माली यह 100 meter पहले से 100 meter दोड़ गया तो देखिए एक बात बता देए तो ऐसा है कि कुछ तो भाई देखिए यहां पर तो clear सी बात है कि एक्सलों वह ही करेगा train को रोकने का प्रयत्न खूब करेगा वो driver भी train को रोकने के प्रयत्न करेंगे क्योंकि वह रिडिस स्पीड से नहीं आ रहे थे तो देखिए इसके बाद एक बात और भी है he will not remove binary flag from track ऐसा नहीं कि binary flag जो है इसके पाले वाले question में कहा गया है कि binary flag को हटा देगा नहीं binary flag वैसे रहेगा देखेगा तो वह क्या करेगा दोड जाएगा और train को stop करेगा किसी भी तरह से driver को भई red hand signal दिखाएगा भई और train driver जब देखेगा कि दूर से ही कि भई कोई आ रहा है red signal दोडते हुए तो वो निश्चित रूप से क्या करेंगे भई brake तो मारी देंगे वहीं पर ठीक है देखिए अगला question क्या पुछा गया है 10 number का the situation describing it question number 8 can be possible पूचा यह गया है कि जो 8 number question में जो situation describe किया गया है कि train जो है reduced speed से नहीं आ रही है क्या यो possible है अरे भई क्योंकि यहां पर तो फ्लाइग मैन है ना यहां फ्लाइग मैन है ना देखिए ना वो तो भई अपना जो है कासन इंडिकेटर दिखा रहा है ना तो यहीं से तो ड्राइवर जो है ब्रेक मार देगा यहां इसके पर यहीं भई कासन इंडिकेटर वो देखेगा तो परले ही पर एक मार देगा और देखिए इसके अलावा इस्टेशन से उसको कासन अर्डर मिला रहता है इसलिए वो ऐसा लेकिन, लेकिन, लेकिन कोस्टेशन यह पुछा गया है कि इदर सिचुएशन डेसक्राइब इन कोस्टेशन एट कैन भी पासिबल हाँ, पासिबल है अब लीजिए कैसे पासिबल है भाई तो ठीक है देखिए कोस्टेशन नमर अलेवन same question है कि question number 10 जो अभी ही कि possible है तो when this type of situation can be possible कब ये possible हो जाएगा भई ऐसा type का situation कब possible हो जाएगा देखे तो यहाँ पर if unusual occurrences comes with last flagman माली जे ये last flagman है और इसके साथ जो है suppose करिए unusual occurrences हो गया अब unusual occurrences में क्या माली जे सदेन उसको चकर आगया गिर गया माली जे सदेन उसकी देथ हो गई सदेन जो है भई भई देखे सदेन का मतलब कोई अतिकनोर करने वाले लोग आए और उसको मार पीट कर जो उठा ले गए मेरे काने का मतलब ये हो सकता है इसके अलावा इसके अलावा देखिए देखे काने का देखे unusual occurrences इसके साथ हो गया दूसरा due to total font of driver माली जे एक बात और भी मैं कह रहा हूँ इसको जो है इसके साथ कोई unusual occurrence नहीं हुआ ये कासन इंडिकेटर दिखा भी रहा है driver सो रहे हैं माँ देखे मैं ये मैं नहीं का रहा हूँ कि कोई driver सोते हैं लेकिन ऐसा हो सकता है कि किसी भी वज़ा से overlook कर जाए driver क्या इस flagman के indicator को देखना हूँ तो किसी भी तरह से overlook कर ले कोई भी लापरवाई हो तो ये हो सकता है तो यहाँ पर train जो हाथी भई इसको दिखाई पड़ेगा कि train full speed से आ रही है इसके रहा हमा एक और एक और देखिए due to fault of station master station master कासन आड़त देना भूर गये suppose करिए कासन आड़र ही नहीं मिला तो भई डेखें कासन आड़र मिलने से driver लोग alert हो जाते हैं कि मैं आगे चलूँगा तो मुझे कासन मिलना है मुझे कहीन कहीन बीच में घारी रोकनी है तो वो alert रहते हैं कासन आड़र ही नहीं मिला तो इस case में अच्छा ठीक है कासन आडर नहीं मिलागा सपोज करिये तो ठीक है यहां पर तो मैंने तो आपको बताया कि भाई कासन आडर नहीं मिला यह भी एक region हो सकता है तो वो अपना ठीक है मान लीजिये लापरवाही मैं नहीं कहूंगा मेरे कहने का मतलब गलती तो किसी सज भी होती है एक आसन नहीं है इसलिए वो ध्यान नहीं दिये इस प्लैग माइन का आगे बढ़ गए यह कोई भी situation हो सकता है तो देखिए यह जो अब मालीजिये कोई यह लोग ऐसा भी पूछ सकते है कि इटर्मीडियर फ्लैग मैन के ही साथ यह सारी घटना हो जाए तो भाई उसका उत्तर आप स्वयन सोचिए उसका उत्तर आप स्वयन सोचिए उसका उत्तर आप स्वयन सोचिए उसका उत्तर यह है कि जो है यहाँ पर किस टाइप का वर्क हो रहा है अगर मालीजे जो भी है मतलब उसका उत्तर तो आपको स्वयम सोचना है ये इसका परड़ाम क्या होगा वो स्वयम सोचिए क्यों क्योंकि अगर ये इस फ्लैग मैं का कुछ हुआ अगर इसको वर्लुक मालीजे यहाँ से ट्रेन फुली स्पीड से आ रही है ये भी नहीं है तो ये तो ड्राइबर महोदा समझेंगे ती बड़ तो इतनी इतनी जो है इतनी जो है कम डिस्टेंस में अले भाई जाते जाते यहाँ पर जाते जाते इनको मालीजे 100 मीटर पहले ये फ्लैग मैं का जो है फ्लैग दिखाई भी दिया 100 मीटर में ट्रेन रुकना पासीबिल का है तो यह आप स्वैम सोचें देखिए एक्ट्वन में यह जो है अलेवें कोश्चन और उसके एंसर जीन फ्रेंड को स्क्रीन साट लेना है वो ले सकते हैं इसी के साथ वीडियो का यह पार्ट समापत होता है अगले पार्ट में हम फिर न्यू आइटम के साथ आप से मिलेंगे जै हिंद जै भारत नमस्ते